Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ऑप्टिकुल eye drops के बारे में। तो हम सीखेंगे ये eye drops के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये आई ड्रॉप यूज़ किया जाता है। साथ ही सीखेंगे कितने डोज में ये यूज़ करना चाहिए, साथ ही जानेंगे उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या रहते हैं एंड वार्निंग्स भी जानेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो ऑप्टिकुल eye drops की डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में, वो भी सरल भाषा में। The expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऊपर। अब सीखे अलग-अलग बीमारियां और उनके ट्रीटमेंट या फिर इलाज के बारे में PharmaRocks की ऐप ऊपर अफोर्डेबल प्राइस में कि अलग-अलग मेडिसिन्स के बारे में सीखें, उनके बेसिक यूज़ क्या होते हैं, उनके डोज क्या रहते हैं, साइड इफेक्ट, वार्निंग, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, वो भी सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PharmaRocks के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो अभी डाउनलोड कर लीजिए एप्लीकेशन PharmaRocks की जो एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, एप्पल iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब सीखते हैं ऑप्टिकुल eye drops के बारे में। तो ये मेडिकेशन ऐसे क्लास का प्रिपरेशन हम कह सकते हैं कि जो ऑप्थाल्मिक प्रिपरेशंस कही जाती है। ऑप्थाल्मिक प्रिपरेशंस मतलब कि ऐसे मेडिकेशंस की जो स्पेशली आइज़ के लिए होती है कि eye drops के तौर पे आप उसको यूज़ करते हैं। इसके अंदर जो मेडिकेशन है उसकी हम बात करें तो एक मेडिकेशन है उसके अंदर वो है नेफाजोलिन कि जो 0.05% वेट बाय वॉल्यूम की कॉन्सेंट्रेशन में इसके अंदर ऐड है। कि यहाँ पे आप देखो नेफाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड लिखा है कि ये एक सॉल्ट कंपोजिशन उसके अंदर प्रेजेंट है। दूसरा हम देखें तो वो है फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड कि जो 0.12% जितना उसके अंदर प्रेजेंट है। तीसरे कुछ इंग्रेडिएंट्स देखें तो वो है मेंथॉल एंड कैम्फर उसके अंदर ऐड किया और ये एक ऑप्थाल्मिक सॉल्यूशन है कि जिसका ब्रांड नेम दिया गया है ऑप्टिकुल। आगे देखिए उसके लेबल के बारे में डिटेल में तो ये 10 एम एल के eye drops अवेलेबल होते हैं कि जिसके अंदर ये सॉल्ट कंपोजिशन के तौर पे है नेफाजोलिन एंड फिनाइलेफ्रिन और बाकी और मेंथोल एंड कैम्फर भी उसके अंदर जो है वो ऐड किए हुए हैं। डिटेल इंग्रेडिएंट्स देखिए दूसरे तो नेफाजोलिन है, फिनाइलेफ्रिन है और मेंथोल कैम्फर के अलावा बेंजालकोनियम क्लोराइड जो है उसके अंदर ऐड किया गया है एज अ प्रिजर्वेटिव के तौर पे उसके अंदर ऐड है। फिर यहाँ पे जो है वो प्रॉपर डायरेक्शंस वगैरह लिखी गई है कि for external use only and not for injection, कि कोई गलती से भी उसको इंजेक्शन के थ्रू यूज़ ना करें और एक्सटर्नल यूज़ के लिए स्पेशली आइज़ के लिए ही उसको जो है वो यूज़ किया जाता है, ऑप्थाल्मिक प्रिपरेशंस के तौर पे ही यूज़ किया जाता है। तो ये था उसका लेबल डिटेल।
ऑप्टिकल eye drops की। अब जानते हैं नेफाजोलिन ड्रग के बारे में। तो नेफाजोलिन जो है वो एक एंटी हिस्टेमाइन है और एंटी हिस्टेमाइंस के बारे में हम जानते हैं कि ये मेडिकेशन स्पेशली क्या करते हैं, जो एलर्जिक रिएक्शंस होती है उसको कम करती है। तो और डीकंजेस्टेंट के तौर पे भी ये मेडिकेशन काम करती है और एंटी हिस्टामाइन है। तो क्या करती है कि जब आंखों के अंदर अलग अलग एलर्जिक रिएक्शंस होती है, जैसे कि आप देखो कि रेडनेस हो जाती है आंखों के अंदर और ये रेडनेस को रिलीव करता है नेफाजोलिन कि जब कोई आपको माइनर आई इरिटेशंस हुए कि आंखों के अंदर कोई इरिटेशंस हुए हैं, जैसे कि कोल्ड के कारण, ठंड के कारण कई बार ऐसे प्रॉब्लम होते हैं, आंखों में डस्ट वगैरह जाना, पवन वगैरह जो होता है, स्मॉग के कारण की जो धुआं वगैरह होता है, पोलन मतलब कि कोई एलर्जेंस वगैरह है, स्विमिंग वगैरह आप करते हैं, कोई कॉन्टैक्ट लेंस वगैरह आप पहनते हैं, तो उसके बाद कई बार क्या होता है कि आपको आंखों के अंदर आप जो है वो रेडनेस जैसी हो जाती है, कई बार सूजन जैसा भी हो जाता है, दर्द करती है आंखें, तो उस वक्त ये मेडिकेशन जो है वो ये सब सिम्टम्स को जो है वो दूर करता है। फिर जो फिनाइल एफ्रिन जो इसके अंदर ऐड है, तो फिनाइल एफ्रिन भी एक डीकंजेस्टेंट के तौर पे काम करता है और ये भी जो आंखों की जो एलर्जी के जो सिम्टम्स होते हैं उसको रिड्यूस करने का, उसको कम करने का जो है वो काम करता है। जैसे कि ये जो है वो फिनाइल एफ्रिन 0.12 परसेंट ये eye drops के अंदर ऐड किया गया, तो उसके हम रोल समझ लेते हैं कि ये क्यों ऐड किया गया है। तो ये क्या करेगा कि रिड्यूस करेगा रेडनेस, कि आंखों के अंदर जो आपकी और रेडनेस आ चुकी है, लाल हो गई है आंखें, तो वो कम करेगा। उसकी स्वेलिंग मतलब कि सूजन कम करने का काम करेगा और जो ड्राइनेस कई बार हो जाती है आंखों के अंदर, तो इसको भी कम करेगा ये फिनाइल एफ्रिन। तो ये दोनों के कॉम्बिनेशन से जो eye drops तैयार होते हैं उसके हम यूजेस देखें, उसको बेसिक यूज़ समझे, तो आंखों के अंदर जब रेडनेस हो जाती है, आंखें लाल हो जाती है, तो उस वक्त यहाँ पे आप ये डायग्राम के अंदर देखिए कि आंखों के अंदर आपको और रेडनेस देखने को मिल रही है, तो ये रेडनेस को जो है वो कम करेगा ये आई ड्रॉप। तो रेडनेस कम करेगा क्योंकि उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स है नेफाजोलिन है, फिनाइल एफ्रिन है, तो ये रेडनेस कम करेंगे। फिर आंखों में जो दर्द होता है, पेन इन the eyes जो हम कहते हैं कि आंखों में दर्द होना, तो वो कम करेगा। फिर एलर्जिक रिएक्शंस हो जाती है आंखों के अंदर, तो जो आंखों में जो एलर्जी होती है और उसके कारण जो सिम्टम्स डेवलप होते हैं, जैसे कि आंखों में सूजन आ जाती है कि जिसको हम कहते हैं कि स्वेलिंग हो जाना। फिर ईचिंग मतलब कि वहाँ पे आपको खुजली जैसा होता है, ईचिंग जैसा फील करते हैं आप। वाटरिंग आई मतलब कि कई बार आंखों में से जो है वो पानी आता है, पफीनेस जैसी हो जाती है, मतलब कि आंखों में सूजन है, वहाँ पे काफ़ी इन्फ्लेमेशन जैसा है, ऐसा आप फील करते हैं। तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस के अंदर ऑप्टिकल के जो eye drops जो है वो यूज़ किए जाते हैं। आगे समझे तो उसके डायरेक्शंस क्या होते हैं कि जो डोज देखे तो कितने ड्रॉप्स जो है वो यूज़ करने चाहिए उसके। तो और दो से तीन ड्रॉप, दो से लेकर तीन ड्रॉप जो है वो आपको यूज़ करने चाहिए कि जब भी आप अप्लाई करते हैं तो दो या तीन ड्रॉप जो है वो आपकी आंखों के अंदर डालना रहता है। और ये दो से तीन बार जो है वो आप दिन में कर सकते हैं कि two to three times in a day की एक ही दिन में आप जो है वो अलग अलग टाइम पे दो या तीन बार जो है वो आई ड्रॉप यूज़ करते हो और हर टाइम दो से तीन ड्रॉप जो है वो आंखों के अंदर डालें और कभी भी ओवरडोज के अंदर यूज़ ना करें, because अगर गलती से भी बहुत ज़्यादा आप ये eye drops डाल देते हैं आंखों के अंदर तो प्रॉब्लम्स कुछ हो सकते हैं, जैसे कि आपको स्टिंगिंग फील करेंगे आप आइज़ के अंदर, कि जिसको हिंदी में कहते हैं कि आँखों में चुभन होना, कि जैसे कोई चीज़ चुभती है ऐसा फील करेंगे आपकी आइज़ के अंदर। तो ये एक साइड इफ़ेक्ट होती है कि अगर कोई पर्सन बहुत ज़्यादा बार उसको यूज़ कर लेता है, डायरेक्शन जो है उसके ऑपोजिटली यूज़ कर लेता है कि जो दो से तीन बार हमने कहा है उसको यूज़ करना, दो से तीन ड्रॉप दिन में, तो मल्टीपल टाइम आप यूज़ करते हैं उससे भी ज़्यादा और हर टाइम बहुत ज़्यादा ड्रॉप्स डाल देते हैं, तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। सेकंड, ब्लर विज़न हो जाना कि ये साइड देखो, ये वाली इमेज के अंदर कि ये वाला जो है वो नॉर्मल है और यहाँ पे जो है वो आपको ब्लर दिख रहा है। तो ऐसा ब्लर विज़न जो है वो आपकी हो सकती है कि अगर आप उसको बहुत ही ज़्यादा यूज़ करेंगे, जिसको हिंदी में हम कहते हैं कि धुंधली दृष्टि, कि काफ़ी धुंधला दिखेगा आपको और धुंधली दृष्टि हो सकती है आपकी, तो ऐसा कभी भी ना करें। तो ये एक साइड इफ़ेक्ट डेवलप हो सकता है कि अगर ऐसा कुछ होता है तो तुरंत ही eye drops को लेना बंद कर दे या फिर लो डोज में उसको यूज़ करें। फिर कुछ लोग फोटोफोबिया जैसे फील करते हैं कि यहाँ पे आप देखो कि आपके सामने कोई लाइट है, प्रकाश है, तो वो जो है वो आप सहन नहीं कर पाते, कि जिसको प्रकाश की असहनीयता कहा जाता है हिंदी के अंदर, कि आप जो है वो प्रकाश को सहन नहीं कर पाते, तो लाइट जो है वो आप टॉलरेट नहीं कर पाते। ऐसा हम कह सकते हैं कि पर्सन जो है वो लाइट टॉलरेट नहीं करता, कि उसके सामने समझे कि लाइट आ रही है तो वो उसको टॉलरेट ना कर पाए, फोटोफोबिया हो सकता है। Because इसके अंदर रहे जो इंग्रेडिएंट्स है वो कई बार जो प्यूपिल्स होती है हमारी आंखों की उसको जो है वो डायलेट कर देते हैं, कि जिससे कारण पर्सन जो है वो कई बार प्रकाश जो है वो सहन नहीं कर पाते। तो ये सब कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप हो सकती है। तो ज़रूरी है कि आप उसके प्रॉपर डोज के अकॉर्डिंग टू या फिर आपके जो आई स्पेशलिस्ट है, आपके ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो आपको सजेस्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग टू प्रॉपर यूज़ करें। उसके कुछ वार्निंग्स भी है, तो वार्निंग ये है कि ये eye drops लेना बंद कर दे या फिर यूज़ ना करें, कि अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी, हाइपर सेंसिटिविटी मतलब कि आपको जो है वो एलर्जी जैसा हो जाता है, आपको ये eye drops यूज़ करने से एलर्जी हो जाती है, या फिर इसके किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी, जैसे कि आपको समझो कि फिनाजोलिन की एलर्जी है या फिर फिनाइल एफ्रिन की एलर्जी है, कैम्फर मेंथोल की आपको एलर्जी है या फिर उसके अंदर रहा जो प्रिजर्वेटिव बेंजालकोनियम क्लोराइड की आपको जो है वो एलर्जी है, तो ये eye drops को यूज़ ना करें। तो ये खास ध्यान रखें कि डोंट यूज़ और इफ़ यू हैव. तो पहली कंडीशन हो गई एलर्जी है आपको या फिर हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है किसी भी इंग्रेडिएंट के। सेकंड, एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होना स्टार्ट हो जाते हैं after using this eye drop की। जैसे ही आप आई ड्रॉप एक ही बार यूज़ करते हैं और तुरंत एलर्जिक रिएक्शन डेवलप होना चालू हो गई तो तुरंत ये eye drops को लेना बंद कर दें। और तीसरी कंडीशन की आपकी मेडिकल हिस्ट्री रही है, आपको एलर्जी थी नेफाजोलिन की या फिर फिनाइल एफ्रिन की और इसकी हाइपर सेंसिटिविटी थी या फिर ऐसे मेडिकल हिस्ट्री रही है आपको ये दो इंग्रेडिएंट की एलर्जी की, तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को बताएं कि आपको ये एलर्जी थी, तो वो आपको ये प्रिस्क्राइब नहीं करेंगे। तो ये सब प्रॉपर ध्यान रखने पड़ते कि जब आप ये ऑप्टिकल के eye drops यूज़ करते हैं तो ये वार्निंग रहती है और ये वार्निंग को ज़रूर से फॉलो करें पहले कि अगर आपकी ऐसी पास्ट में मेडिकल हिस्ट्री रही थी कि अगर आपने नेफाजोलिन का आई ड्रॉप यूज़ किया था या फिर फिनाइल एफ्रिन का या फिर दोनों के कॉम्बिनेशन वाला कोई आई ड्रॉप यूज़ किया था और उससे आपको एलर्जी हो गई थी या फिर हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती हो गई थी, तो तुरंत ये आई ड्रॉप को यूज़ करना बंद कर दे या फिर पहले से ही उसको यूज़ ना करें और दूसरे अल्टरनेटिव जो है वो यूज़ करें। तो इसी तरह से सीखे अलग अलग मेडिसिन्स के बारे में कि जैसे यहाँ पे हमने ऑप्टिकल के यूज़ के बारे में सीखा, उसके डोज, साइड इफ़ेक्ट, वार्निंग सीखे, तो ऐसे बहुत सारे अलग अलग मेडिसिन्स के बारे में सीखे एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में, सरल भाषा में, PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो ये नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं लिंक के लिए कि जो भी हमारे कोर्सेज है उसके लिंक के लिए आप nine zero one six three one two zero two zero number पे व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर डाउनलोड कर लीजिए मोबाइल एप्लीकेशन PHARMAROCKS को। एंड्रॉयड एप्लीकेशन आपको मिल जाएंगी गूगल प्ले स्टोर पर से, एप्पल iPhone ऐप मिल जाएगी ऐप स्टोर से। लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है या फिर जो भी जो नंबर दिया आपको plus ninety one nine zero one six three one two zero two zero ये नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप जो है वो कर सकते हैं लिंक्स के लिए। तो thank you, good luck and all the best.